डीडीसी कार्यालय के वरीय लेखा पदाधिकारी पचास हजार रुपये घूस लेते चढ़े निगरानी के हत्थे, कहा डीडीसी के आदेश से ले रहे थे पैसा। बक्सर जिले में एक बार फिर भ्रष्टाचार का बड़ा मामला उजागर हुआ है। दरअसल निगरानी ने पचास हजार रुपये घूस लेते हुए उप विकास आयुक्त कार्यालय के वरीय लेखा पदाधिकारी धर्मेंद्र कुमार को उनके कार्यालय से रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। दरअसल निगरानी को शिकायत की गई थी कि मनरेगा योजना जांच में लेखापाल के द्वारा लगातार रिश्वत की मांग की जा रही है। जानकारी के मुताबिक जिले के सिमरी प्रखंड में मनरेगा के तहत कई योजनाओं को पूर्ण किया गया था, जिसका जांच बक्सर के डीडीसी अरविंद कुमार कर रहे थे। दरअसल इसी जांच के बदले सिमरी के पीआरएस से एक लाख रुपए रिश्वत की मांग की गई थी। निगरानी को मिली लिखित शिकायत के बाद निगरानी ने जाल बिछाया और डीडीसी के कार्यालय से रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों धर्मेंद्र कुमार को गिरफ्तार किया गया। इस दौरान पूछे जाने पर गिरफ्तार किए गए वरीय लेखापाल धर्मेंद्र कुमार ने बताया कि वो बक्सर डीडीसी अरविंद कुमार के कहने पर रिश्वत ले रहे थे। जानकारी के मुताबिक डीडीसी कार्यालय में योजनाओं के जांच के नाम पर लंबे समय से रिश्वतखोरी का काम चल रहा था। गिरफ्तार लेखापाल धर्मेंद्र कुमार के मुताबिक डीडीसी के आदेश पर ही वह रिश्वत लेने का काम करता था।
क्या नाम है उनका?
श्री अरविंद कुमार।
अच्छा क्या बोले थे आपसे कि करप्शन में पैसा लीजिए आप?
जांच के नाम पर पैसा मांगे थे कि लिपा पोती कर दो।
जी सर।
भ्रष्टाचार में संलिप्त डीडीसी कार्यालय का कर्मी धर्मेंद्र कुमार की गिरफ्तारी के बाद न केवल एक बड़ा भ्रष्टाचार का मामला उजागर हुआ, बल्कि इस खबर के आने के बाद जिले में हड़कंप का माहौल कायम हो गया है। निगरानी के डीएसपी सर्वेश कुमार ने बताया कि जिले के सिमरी पीआरएस द्वारा रिश्वत मांगे जाने की लिखित शिकायत निगरानी से की गई थी, जिसके बाद डीडीसी कार्यालय के वरीय लेखापाल धर्मेंद्र कुमार को गिरफ्तार किया गया। डीएसपी सर्वेश कुमार ने बताया कि शिकायत मिली थी कि इस कार्यालय में लंबे समय से भ्रष्टाचार का खेल चल रहा था। डीएसपी के मुताबिक इस भ्रष्टाचार के खेल में डीडीसी के संलिप्तता की भी जांच की जाएगी।
नियाजीपुर पंचायत में तिरासी योजनाओं का कार्य संपन्न किया गया था। मनरेगा के तहत वर्ष 2016-17 से 2019-20 तक का। उसी में डीडीसी साहब इंक्वायरी कर रहे थे। इंक्वायरी के क्रम में ही उनसे वो मिले, स्पष्टीकरण भी दिए। तो उन्होंने कहा कि आप धर्मेंद्र कुमार वरीय लेखा पदाधिकारी हैं, उनसे मिल लीजिए। वरीय पदा इनसे जब मिला गया धर्मेंद्र कुमार से तो एक लाख रुपया मांगे।
बातचीत हुई, उसमें पचास रुपया पर बात तय हुई। आज पचास हजार रुपया रिश्वत लेते हुए रंगे हाथ पकड़े गए।
गौरतलब है कि यह पहला मामला नहीं है जब बक्सर के सरकारी कार्यालयों में भ्रष्टाचार का मामला उजागर हुआ है। कुछ वर्ष पहले भी डीएम कार्यालय और शिक्षा विभाग में भ्रष्टाचार और रिश्वतखोरी के मामले में अधिकारियों की गिरफ्तारी हो चुकी है। बावजूद इसके अभी भी धड़ल्ले से सरकारी कार्यों के एवज में रिश्वतखोरी का काम चल रहा था। Bureau report, SDF news, Buxar.